आज हम बनाने जा रहे हैं Hare Matar ki Dal. तो चलिए आइए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक कप हरे मटर को लिया है और इसको एक मिक्सी में पीस लेंगे। इसका बिल्कुल महीन पेस्ट नहीं बनाएँगे, इसको हम हल्का दरदरा ही रहने देंगे। इससे दाल का जो हमारा टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा आता है। एक पैन में हम दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने देंगे। यहाँ पे आप जो भी तेल खाते हैं, रिफाइंड ऑयल या वेजिटेबल ऑयल, वो ले सकते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है, इसमें आधा चम्मच जीरा, एक पिंच हींग और एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसको अच्छी तरह से चलाएँगे। प्याज हमारा हल्का भुन चुका है। अब इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च को डाल देंगे और इसको डाल के अच्छे से चलाएँगे और प्याज को और हल्का भूंज लेंगे। प्याज थोड़ा हल्का गोल्डन रंग का हो जाए, सुनहरे रंग का, तब इसमें हम एक चम्मच अदरक को डाल देंगे, आधे चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। और इसको अच्छे से इसमें चलाएँगे। लहसुन और अदरक के पेस्ट को भी हल्का हम प्याज के साथ भूंज लेंगे। उसके बाद एक मीडियम साइज़ का टमाटर काट कर डाल देंगे। इसको हमने रफली काटा है, बहुत बारीक नहीं काटा है। अब इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे और इसको अच्छे से चलाएँगे। नमक डालने से हमारा टमाटर जो है जल्दी पक जाता है। टमाटर हमारा पक चुका है। अब इसमें हम मसाला डालेंगे। आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा गोलकी पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच ही लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप लाल मिर्च थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इन सबको इसमें डाल के अच्छे से चला लेंगे और इसको भूंज लेंगे। हल्का हम अपने मसालों को भूंज लेंगे। आधा चम्मच इसमें अब हल्दी पाउडर डालेंगे और इसको भी हल्का भूंज लेंगे। मसालों के साथ हल्दी के पाउडर को अच्छा भूंज लेंगे। जब हल्दी पाउडर हमारा भुन जाए, तब इसमें हम अपनी दरदरी पिसी हुई मटर को डाल लेंगे और इसको भी मसालों के साथ थोड़ी देर के लिए भूंज लेंगे।
इससे मटर का कच्चापन चला जाता है और इसको दो मिनट के लिए हम भून लेंगे। दो मिनट के बाद इसमें हम जितनी अपनी दाल को गाढ़ी रखनी है उतना पानी डालेंगे और पानी डाल के इसको थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। दाल हमारा अब अच्छे से पक गया है और इसमें आधा चम्मच के करीब हम गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती को भी इसमें डालेंगे और इसको भी हम एक मिनट के लिए चलाते हुए इसको पका लेंगे। दाल हमारा अच्छी तरह से पक गया है। इसको और टेस्टी बनाने के लिए एक पैन में हम एक चम्मच घी डालेंगे, दो चार बारीक कटा हुआ लहसुन को डाल देंगे, एक खड़ी लाल मिर्च डाल देंगे, एक पिंच हींग को डालेंगे और इसको गैस को ऑफ़ कर देंगे। जब घी हमारा थोड़ा ठंडा हो जाए, इसमें हम काश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करके दाल में डाल देंगे। अब हम अपने दाल को सर्व कर लेते हैं।
हमारी Matar ki Dal बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है और इसको अब हम थोड़ी सी हरे धनिए के पत्ती से गार्निश कर देंगे। इसको खाइए और एंजॉय कीजिए।